हे गाइस, क्या आपने भारतीय मंदिर में कभी किसी सात सौ पचास साल पुरानी मूर्ति को ऊंची एड़ी की जूतियों के साथ देखा है? मेरे जीवन में देखी सबसे आश्चर्यजनक मूर्तियों में से एक Konark सूर्य मंदिर Odissha में स्थित है, जो कि कम से कम सात सौ पचास साल पहले बनाया गया था। आप यहाँ एक सुंदर स्त्री को देख सकते हैं जिसके दोनों पैरों में ऊंची एड़ी की जूतियों के साथ नक्काशी की गई है। ये बिल्कुल अविश्वसनीय है, क्योंकि यूरोपियन महिलाओं ने ऊंची एड़ियों वाले या प्लेटफॉर्म जूतों को सुंदर दिखने के लिए सोलह सौ एडी के बाद पहनना शुरू किया और ये मंदिर बारह सौ पचास एडी में बना, जो कि उस समय से तीन सौ पचास साल पहले का है। दुनिया के सारे लोगों ने प्लेटफॉर्म जूतों को अलग-अलग कामों के लिए पहनना शुरू किया, जैसे कि घुड़सवारी आदि। पर आप देख सकते हैं कि इस महिला ने इसे महज मूर्तिकार के सामने पोज देते हुए सुंदर दिखने के लिए पहना है। और अगर आप गौर से देखें तो आप टखने पर स्ट्रैप भी देख सकते हैं जो जूते को पकड़ कर रखे है। अब इसकी आधुनिक काल की हाई हील्स से तुलना करें तो ये हूबहू वैसी ही दिखती है। ये इस मंदिर में ऐसी अकेली नक्काशी नहीं है और आप कुछ और महिलाओं को भी देख सकते हैं जो गर्व से अपनी ऊंची एड़ियों वाली जूतियां प्रदर्शित कर रही हैं। मैंने ऑनलाइन ये खोजने की कोशिश की कि क्या कोई इसके बारे में जानता है, पर ये एक अनजाना सच है कि प्राचीन भारतीय महिलाएं ऐसी फैंसी जूतियां पहना करती थीं। ये जानकारी विकिपीडिया सहित कहीं भी उल्लेखित नहीं है। तो मेरा सोचना है कि ये कई शताब्दियों से एक रहस्य बना हुआ है। क्या इसका मतलब ये है कि प्राचीन भारतीय नारियां फैशन के लिहाज से काफी आगे थीं? मैं कहूँगा हाँ, क्योंकि आप कई सारी मूर्तियां देख सकते हैं जिसमें महिलाओं को अपने हाथों से पकड़े जाने वाले दर्पण में निहारते हुए देखा जा सकता है। साथ ही ध्यान रखें कि हम एक ऐसे मंदिर को देख रहे हैं जो सात सौ पचास साल पहले बनाया गया और उस समय हर घर की महिलाओं के पास अपना एक निजी दर्पण रहा होगा। इसकी आधुनिक नारी से तुलना करें जो अपने पर्स में एक छोटा दर्पण लेके चलती है। इन उपकरणों को यूरोपीय आविष्कार माना जाता रहा है, पर इन नक्काशियों से ये पता चलता है कि ये पूर्णतः संभव है कि भारतीय नारियां भी कई शताब्दी पहले से अपने साथ ले जा सकने वाला दर्पण रखती थीं।
इसके जैसी भारतीय नारी की अनेकों मूर्तियां सारे भारत में देखी जा सकती हैं। तो ये पक्के तौर पर कहा जा सकता है कि उन्हें अपने सौंदर्य का गजब बोध था, पर उनके कपड़ों का क्या? तेरहवीं शताब्दी में उनके कपड़े कितने फैशनेबल थे। ये एक शानदार नक्काशी है जो कि एक ऐसी महिला को दिखा रही है जिसने पारदर्शी स्कर्ट पहना हुआ है। ये स्कर्ट है क्योंकि न केवल हम रूपरेखा देख सकते हैं बल्कि हम उसकी टांगों की पूरी बनावट को देख सकते हैं। ये किसी जीनियस की बनाई गई मूर्तिकला होगी, क्योंकि पत्थर पर इस तरह की नक्काशी करना खासा मुश्किल है, जिसमें स्कर्ट और उसकी टांगे दोनों को दिखाया गया है। आप और भी मूर्तियों को देख सकते हैं जिनमें उनके वस्त्रों की अलग-अलग स्तर की पारदर्शिता को दिखाया गया है। उदाहरणतः इस मूर्ति में उसकी टांगों के आर-पार आंशिक रूप से देखा जा सकता है, जिसका मतलब है उस समय कई प्रकार के वस्त्रों की डिजाइनिंग होती थी। मेरा विचार है कि प्राचीन भारतीय स्त्री संभवतः अपना बहुत समय ठाट-बाट और फैशन के बारे में सोचने में बिताती थी, बिल्कुल आधुनिक नारी की तरह। आप क्या सोचते हैं? कृपया अपने विचार मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं ऐसी कई रोचक चीजें खोज रहा हूं, तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा।